नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो दोस्तों अब हम कर लेते हैं प्रश्न नंबर सात। आपकी कक्षा नंबर दस की प्रश्नावली है 15.3। अब इस सातवें क्वेश्चन में हमें क्या क्या कह रहा है कि दी गई आकृति में ए बी एम सी त्रिज्या चौदह सेमी वाले एक वृत्त का चतुर्थांश है। ए बी एम सी वाले एक वृत्त का चतुर्थांश, चतुर्थांश का मतलब क्या होता है? वृत्त का चौथा भाग। एक दो तीन चार, चार भाग होते हैं, तो इस भाग को मान लिया हमने चतुर्थांश। तो देखो दोस्तों ये वृत्त का ही चतुर्थांश है, ठीक है। ये वृत्त का क्या है, एक चौथा भाग है, और एक ऐसी ये एक जीवा खींची गई है, ठीक है। तो इन दोनों को भूल जाओ, ये भाग बचा, तो ये भाग किसके बराबर होगा, इस भाग के बराबर होगा, ठीक है। चौदह सेमी दी गई है इस चतुर्थांश की लंबाई, चौदह सेमी। ये भुजा चौदह होगी तो ये भी क्या होगी, चौदह सेमी, ठीक है। तथा बीसी को व्यास मानकर, ये बीसी है, इसको क्या मानकर, व्यास मानकर एक अर्धवृत्त खींचा गया है। इस बीसी को व्यास मानकर इसके ऊपर एक अर्धवृत्त खींचा गया है, ठीक है। ये जीवा थी और इस चतुर्थांश के ऊपर एक अर्धवृत्त खींचा गया है इस प्रकार, ठीक है। अर्धवृत्त खींचा गया छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। इस भाग का हमें क्या याद करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो देखो दोस्तों इस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करने से पहले हमें इस भुजा की लंबाई ज्ञात करनी पड़ेगी, यानी कि ये क्या है, हमारा त्रिभुज है ए बी सी। तो यहां पर देखना त्रिभुज ए बी सी से इसमें कौन सा नियम लगाएंगे हम, पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय से। और पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है आपकी, कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, ये होती है ना। तो देखो कर्ण क्या है आपका, इस भाग को कर्ण कहते हैं, इसको आधार कहते हैं, इसको लंब कहते हैं। तो कर्ण क्या है आपका, बीसी, तो बीसी स्क्वायर बराबर आधार क्या है आपका, एसी, तो एससी स्क्वायर प्लस लंब क्या है आपका, एबी, तो एबी स्क्वायर। अब देखो दोस्तों बीसी स्क्वायर बराबर एसी कितना है, चौदह, तो चौदह का स्क्वायर प्लस एबी कितना है, चौदह, तो चौदह का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करना है आपको, बीसी स्क्वायर बराबर चौदह कितनी बार है, दो बार है तो दो गुणा चौदह स्क्वायर, क्योंकि दोनों सेम है तो दो गुणा चौदह स्क्वायर। अब क्या करना है दोस्तों आपको कि हमें निकालना है इस बीसी का मान, तो चौदह को दो बार गुणा करो, चौदह को चौदह से, तो क्या होगा, चार चौक सोलह, चार एकम चार, चार और एक पाँच, फिर चार, फिर एक, तो ये हो जाएंगे आपके एक सौ, यानी बीसी स्क्वायर बराबर दो गुणा एक सौ छियानवे। ठीक है, ये होगा चौदह को चौदह से गुणा करने पर। हमें बीसी का मान निकालना है तो इस अंडररूट को, इस स्क्वायर को क्या करते हैं हम, इस साइड में ले आते हैं। ठीक है, तो दो गुणा एक सौ छियानवे का क्या निकालना है हमें, अंडररूट, तो दो को तो वहीं रहने दो और एक सौ छियानवे निकालो, तो एक सौ छियानवे के कैसे निकलेंगे, दो का भाग दो, कितनी बार जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह, फिर बचा एक, सोलह, आठ दूनी सोलह, फिर दो का भाग दो, चार दूनी आठ, फिर एक बचा, नौ दूनी अठारह। अब उनचास में किसका जाएगा, सात का जाएगा, कितनी बार, सात बार, और सात का जाएगा एक बार। तो बताओ इन दोनों का जोड़ा लेके दो गुणा सात, तो एक सौ छियानवे का अंडररूट क्या आ गया, चौदह, और दो का अंडररूट निकलता नहीं है तो दो को अंदर ही रहने दो, तो बीस सी बराबर, बीस सी बराबर क्या आ गया, चौदह अंडररूट दो, यानी कि इस पूरी की लंबाई कितनी आ गई, यहां से मान लो आप इसकी पूरी लंबाई आ गई चार अंडररूट दो। ठीक है, ये जो रेखा है या कर्ण है इसकी लंबाई कितनी आ गई, चौदह अंडररूट दो। तो हमें निकालना है दोस्तों इस भाग का क्षेत्रफल, तो इसका कैसे निकालेंगे, छायांकित भाग का, यहां से देखना, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर, अगर हम इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना चाहते हैं तो ये जो पूरा अर्धवृत्त है, ठीक है, इस पूरे अर्धवृत्त में से ये जो लघुवर्त बन रहा है छोटा वाला, इसको माइनस कर देंगे तो ये बचेगा, इसका निकल जाएगा। तो इसमें क्या करेंगे हम, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस इस लघुवर्त का क्षेत्रफल, लघु वृत्त का क्षेत्रफल। तो देखो दोस्तों अर्धवृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, इस अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर बट्टा दो, ये सूत्र होता है ना। फिर माइनस, फिर फिर लघुवर्त का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, लघुवर्त, तो लघुवर्त का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र होता है आपका, इसको यहाँ से बंद कर देना एक बार, उसका सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बट्टा तीन सौ साठ माइनस एक बट्टा दो आर स्क्वायर साइन थीटा। ठीक है, ये सूत्र होता है।
फिर देखो आपको क्या करना है, मान रखने। पाई का मान कितना होता है, बाईस बट्टा सात इंटू आर, अर्धवृत्त का, अर्धवृत्त की त्रिज्या। तो ये था आपका एक अर्धवृत्त। तो अर्धवृत्त का व्यास कितना है दोस्तों, चौदह अंडररूट दो। तो त्रिज्या क्या हो जाएगी, यहां से लेकर यहां तक की दूरी ये हो जाएगी आपकी इसकी आधी, यानी कि चौदह की आधी क्या होगी, सात अंडररूट दो ही तो होगी। तो यहां पर बताओ कितना लिखोगे, सात अंडररूट दो और ऊपर स्क्वायर है, यानी कि कितनी बार लिखना है इसको, दो बार, सात अंडररूट दो लिख दिया, उसके बाद माइनस, ठीक है। फिर यहाँ पर देखो पाई का मान क्या होगा, बाईस बट्टा सात इंटू आर. अब देखो लघुवर्त, अर्धवर्त नहीं है ये, ये चतुर्थांश था आपका, तो इस लघुवर्त की त्रिज्या इसको लेंगे ना हम चौदह को, क्यों लेंगे, क्योंकि ये चतुर्थांश था, ठीक है, वर्त का क्या चतुर्थांश था, तो चतुर्थांश में क्या होता है, जैसे ये, ये चतुर्थांश था, ठीक है, तो बताओ इसके लिए ये दूरी कितनी होगी, ये त्रिज्या क्या होगी, इसके लिए आर क्या होगी, ये चौदह ही तो होगी इस वर्त की। तो चतुर्थांश में इसको कहते हैं हम त्रिज्या, इसको क्या कहेंगे हम, त्रिज्या। तो इसके लिए चौदह होगी, तो चौदह को कितनी बार लिखना है, दो बार लिखना है, ठीक है। फिर थीटा, तो बताओ ये समकोण त्रिभुज होता है और समकोण त्रिभुज में जो कोण होता है वो कितने डिग्री का होता है, नब्बे डिग्री का, ठीक है। तो थीटा के जगह पर हम कितना लिखेंगे यहाँ पर, नब्बे माइनस एक बट्टा दो, फिर आर, आर फिर चौदह होगा, चौदह गुणा चौदह इंटू साइन थीटा, यानी साइन थीटा, थीटा के जगह पर नब्बे, ठीक है। अब देखो क्या करना है आपको, यहां पर देखना दोस्तों बाईस बट्टा सात इंटू, यहां पर देखना अंडररूट दो को अंडररूट दो से गुणा करना है। यहां पर देखो सात से सात कैंसिल हो गया, ठीक है, पहले ही मैं कैंसिल कर देता हूं, ठीक है, सात से सात कैंसिल हो गया, बचा क्या अंडररूट दो गुणा अंडररूट दो, ठीक है, अंडररूट दो गुणा सात अंडररूट दो, तो अंडररूट से अंडररूट हट जाता है, तो बचा क्या दो गुणा सात, इन दोनों को गुणा करोगे ना, अंडररूट दो को गुणा करोगे अंडररूट दो से, ठीक है, तो अंडररूट से अंडररूट हट जाएगा और बचेगा क्या, सिर्फ और सिर्फ दो, तो क्या बचा, दो बचा। अब माइनस, यहां पर देखो क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों 360 भी था, मैं भूल गया लिखना, तो 360 लिख दिया, क्योंकि ये देखो पाई आर का पाई का मान रख दिया था, उसके बाद चौदह गुणा चौदह इंटू नब्बे भी लिख दिया था। यहाँ पर देखो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, नौ चौक छत्तीस, सात दूनी चौदह, दो दूनी चार, फिर दो से बाईस कट रहा है, ग्यारह दूनी बाईस, तो बचा क्या ग्यारह इंटू चौदह, ठीक है। उसके बाद देखो दोस्तों और कोई चीज कट रही है उसको काट सकते हो।
फिर माइनस, फिर यहाँ पर देखो क्या होगा, दो से चौदह कट रहा है सात बार, तो क्या क्या लिखेंगे, सात गुणा चौदह, और साइन नब्बे का मान होता है एक, साइन नब्बे का मान क्या होता है, एक, ठीक है। अब देखो यहाँ पर गुणा करना है आपको बाईस को चौदह से, ठीक है, और यहाँ पर क्या करना है आपको, माइनस, यहाँ पर दोस्तों एक बात हम भूल गए, क्या भूल गए, यहाँ पर देखो पाई आर स्क्वायर बटा दो, तो पाई का मान क्या होता है बाईस बटा सात, और आर का मान लिख दिया हमने, लेकिन इस दो को भूल गए थे हम, ठीक है, तो ये दो भी था इसके साथ, तो यहाँ पर देखो दो को बाईस से काटोगे तो कितना होगा ग्यारह, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे ग्यारह, यहाँ पर क्या लिख देंगे ग्यारह, ठीक है। अब देखो ग्यारह इंटू चौदह, और ये माइनस को माइनस ये हटेगा जब ब्रैकेट, तो माइनस माइनस क्या हो जाएंगे यहाँ पर प्लस, ठीक है। अब सात को क्या करना है आपको, गुणा करना है चौदह से, तो यहाँ पर देखो ग्यारह इंटू चौदह माइनस ग्यारह इंटू चौदह, तो इससे ये कैंसिल हो गया। यहाँ पर क्या बचा सात गुणा चौदह, तो चौदह को आपको सात से गुणा करना है, तो सात चौके अट्ठाईस, हासिल का दो, सात एकम सात, सात और दो कितने हो जाएंगे नौ, तो यहाँ पर हम कितना लिखेंगे अट्ठानवे, और क्षेत्रफल किस में लिखा जाता है वर्ग में, और पीछे क्या है सेमी। तो ये दोस्तों आपका इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।